Himalaya Quista Pro has superior protein whey. The healthy way to fitness.
मेरे साथ इस समय मौजूद हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी मीना। इनका कहना था कि इन्होंने प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर। सर, क्या मान लिया जाए कि बीजेपी ने मन बना लिया है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर आएगी?
देखो, अभी से नहीं, शुरू से वैचारिक दृष्टि से जनसंघ समय से ही भारतीय जनता पार्टी का ये मन रहा है कि देश में समान कानून होना चाहिए, कानून में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं हो, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो। इसलिए अब उचित समय आ गया है ये कानून लागू करने का। और मैंने 2000 पेश में 2020 में पेश किया था और पार्टी ने मेरे को कल इंट्रोड्यूस करने के लिए कहा था। इससे लगता है कि पार्टी ने मन बना लिया है कि, और उसके कई कारण हैं। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी चाहते थे कि समान नागरिक संहिता आनी चाहिए, लेकिन कुछ मेंबरान ने, मुस्लिम मेंबरान ने इसका विरोध किया तो उस समय नहीं आ सका।
मन क्या बना लिया सर?
लेकिन आर्टिकल 44 में ये प्रावधान डाल दिया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर में कि ये नागरिक आचार संहिता देश में लागू होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के कई चीफ जस्टिस के, कई हाई कोर्ट के जजेस के ने भी इस बात पे बार बार चिंता जाहिर की है कि कॉमन सिविल कोड लागू किया जाए। इसलिए पार्टी ने निर्णय सा ले लिया है, मनसा बना लिया है। तो मेरे को कहा गया, मैंने हाउस में बिल इंट्रोड्यूस कर दिया।
आपने बिल इंट्रोड्यूस कर दिया, पर क्या लगता है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले आ, ये देश में कानून बन जाएगा यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर?
वैसे तो हमारी सेंट्रल लीडरशिप या बड़े लीडर कह सकते हैं, लेकिन आ, देश में ऐसी कई घटनाएं हुई हैं इन चार पाँच साल में जो चिंता का सबब बनी है, और उससे लगता है कि दो हज़ार चौबीस से पहले ये कॉमन सिविल कोड बिल संसद से पार पारित हो जाएगा।
लोकसभा चुनाव से पहले। सर, ये बताएं कि असदुद्दीन ओवैसी जो कि एआईएमआईएम के नेता हैं, उनका कहना है कि मुसलमानों को किस तरह से वो अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करना चाहते हैं उसकी फ्रीडम होनी चाहिए, और वो विरोध करते आए हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी कि समान नागरिक संहिता को लेकर। इसके बारे में क्या कहना?
पर ये फ्रीडम तो नहीं होना चाहिए कि देश में एक हिंदू दूसरी शादी कर ले तो उसको सात साल की सज़ा हो जाती है, एक मुसलमान एक दो तीन चार पाँच शादी कर लेता है। पाकिस्तान में भी दूसरी शादी बिना पहली पत्नी की सहमति से नहीं कर सकता। तो फ्रीडम की एक सीमा होनी चाहिए कि आप चार शादी कर लें और मैं एक शादी दूसरी कर लूँ तो मेरी सज़ा हो जाती है। इसलिए ये कुछ ऐसे तत्व हैं, कल संसद में भी बहुत सी पार्टी के नेताओं ने हल्ला मचाया था कि ये नहीं लाया जाना चाहिए, मुस्लिम विरोधी है। ये मुस्लिमों को डराने के लिए, भय पैदा करने के लिए वो उनका वोट बैंक बना रहे। ऐसे
उनका ये कहना था कि आ, कई ऐसी जगहें हैं जहाँ पे हिंदुओं को भी प्रिविलेजेस एडिशनल मिले हुए हैं या स्पेशल प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, तो उनका ये सवाल भी था क्या हिंदू अपने वो स्पेशल प्रिविलेजेस गिव अप करने को तैयार होंगे?
नहीं नहीं, बिल्कुल देते हैं ना। हमारे यहाँ हिंदू एक्ट में और राजस्थान में विधेयक वसुंधरा जी के समय पारित हुआ था कि बेटे के बराबर बेटी की प्रॉपर्टी में साझेदारी होगी, तो ये एक्स्ट्रा प्रिविलेज हमारी बेटी को, हिंदू बेटी को दिया गया है। तो क्या ये प्रिविलेज मुस्लिम बेटी को नहीं मिलना चाहिए? वो उसको प्रॉपर्टी नहीं मिलनी चाहिए, उसको मैरिज का प्रिविलेज नहीं मिलना चाहिए, उसको क्या डाइवर्स का प्रिविलेज नहीं मिलना चाहिए, उसको प्रॉपर्टी में पार्टनरशिप का नहीं मिलना चाहिए? सक्सेशन एक्ट जो हिंदू मैरिज एक्ट में है, क्या मुसलमानों में नहीं आना चाहिए? समान रूप से कानून बने पूरे देश में, ये इस बिल की मंशा है। अब ये असुब असदुद्दीन ओवैसी जैसे और दूसरे जो विरोधी हैं, जो मुसलमानों को अपना वोट बैंक मान के चलते हैं, उनको नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं। ये बिल उनको राहत देने वाला बिल है।
क्या आपको लगता है यूनिफॉर्म सिविल कोड लोकसभा चुनाव के पहले लाना धारा 370 के बाद बीजेपी का बड़ा ये एम्बिशन रहेगा और पूरा करेगी क्या उसको?
हाँ, धारा 370 जहां बलिदान मुखर्जी ने बलिदान दिया, वो हमारा एजेंडा में टॉप पर था, जिसको मोदी जी की अगुवाई में पूरा किया, राम मंदिर पूरा किया, सीए पूरा किया, तो ये भी उसी तरह से पूरा होगा, ये मेरा मन कहता है।
या आपको लगता है लोकसभा चुनाव से पहले पूरा हो जाएगा?
बिल्कुल लगता है।
ये बताएं कि सर, विरोधी ये कहते हैं कि जिस तरह से सीएए एनआरसी की बात की गई, विभाजनकारी नीतियां हैं बीजेपी की या पोलराइज करने की नीतियां हैं,
लोकसभा विभाजन कहाँ हुआ? जब कश्मीर, जम्मू कश्मीर हमारे देश का
मतलब लोगों में बंटवारा करने की, लोगों में ऐसे पोलराइज करने की नीतियां हैं।
हमने तो जिस देश को तीन खंडों में बांट दिया था नेहरू जी के समय, उस कश्मीर को अपने कब्जे में लिया है। पाक ऑक्यूपाइड को भी लेंगे। जो टुकड़े तो उन्होंने किए, जो आज भारत जोड़ने की बात कर रहे हैं, हम पूरे देश को एक कर रहे हैं, मजबूत कर रहे हैं, प्रबल और समर्थ राष्ट्र मोदी जी बनाने में लगे हुए हैं। आज भारत का पूरी दुनिया में डंका बज रहा है।
तो साफ तौर पर बीजेपी के राज्यसभा सांसद कहते हुए कि लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी का यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने का बड़ा प्लान है। कैमरा पर्सन चेतन के साथ देवंकुर वधावन, जयपुर।